हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Harsha Engineers IPO की डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों एक सॉलिड कंपनी Harsha Engineers जो है वो आपको अगले हफ्ते से मार्केट में आती हुई देखने को मिलने वाली है। आईपीओ जो है वो ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा Harsha Engineers का। बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में इसके सब कुछ डिटेल्स के बारे में, किस प्राइस बैंड पर लाई है, क्या डेट है, क्या डिटेल है, क्योंकि जो कंपनी है वो तो अनडाउटेडली सॉलिड है, सॉलिड आईपीओ लेकर आ रही है, सेक्टर लीडर है, लेकिन पैसा जो है वो यहाँ पर डबल होता हुआ देखने को मिल सकता है। जी हाँ, आपको डेफिनेटली ये वीडियो में सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अच्छाई के बारे में बात करेंगे तो बुराइयों के बारे में भी बात करेंगे जो है, तो डेफिनेटली दोस्तों इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों Harsha Engineers International Limited IPO, एक और नया आईपीओ जो है वो आपको मार्केट्स में आता हुआ देखने को मिलने वाला है 14 से 16 सितंबर के बीच में, 14 टू 16 सितंबर। बात करें दोस्तों कंपनी के बारे में तो कंपनी बहुत ज़्यादा पुरानी तो नहीं है, 2010 में ही दोस्तों आपको शुरू होती हुई देखने को मिली थी। लेकिन याद रखिएगा Harsha Engineers International Limited जो है वो इन, आ, कह सकते हैं लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है प्रिसीजन बियरिंग केजेस की। और इन टर्म्स ऑफ अगर रेवेन्यू की बात करता हूँ तो ये एक ऑर्गेनाइज सेक्टर है इंडिया के अंदर, बेसिकली हमारे कंट्री में, एंड ये कंपनी जो है वो हर्षा ग्रुप की पार्ट है। जो कंपनी है दोस्तों वो इंडिया में तो काम करती है, लेकिन साथ में 25 अदर कंट्रीज और 5 कॉन्टिनेंट्स में भी सर्व करती है। North America, Europe, Asia, South America and Africa में इनका पूरा कामकाज है। अब बेसिकली देखिए कंपनी के दो सेगमेंट्स हैं। अब उन सेगमेंट्स को सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा। एक तो है इंजीनियरिंग बिजनेस। इंजीनियरिंग बिजनेस दोस्तों किसका है? बियरिंग केजेस। अगर आप नहीं समझते हैं बियरिंग केजेस क्या होता है तो देखिए कंपनी का इस प्रकार का ये सब बनाने का काम है। बियरिंग केजेस जो होती है वो ये सब आपको देखने को मिलती है। इन सबको बनाने का दोस्तों बेसिकली कंपनी कामकाज आपको करती हुई देखने को मिलती है। इसमें देखिए ब्रास के आ गए, स्टील के आ गए, पॉली, पॉलीमेडाइट मटेरियल्स आ गए, कॉम्प्लेक्स और स्पेशलाइज्ड प्रिसीजन स्टैम्प्ड कंपोनेंट्स दोस्तों जो है कंपनी बनाती हुई देखने को मिलती है, जिसमें वेल्डेड असेंबलीज, ब्रास कास्टिंग्स ये सब काम करती है। एक इनका दोस्तों दूसरा जो बिजनेस है वो है सोलार ईपीसी का। अब सोलार ईपीसी का बिजनेस दोस्तों जो है वो यहाँ पे कंपनी को प्रोवाइड करता है complete comprehensive turnkey solutions to all solar photovoltaic requirements and provides operation and maintenance services in the solar sector. तो एक सोलार ईपीसी बिजनेस आजकल दोस्तों अगर बात करता हूँ सोलार ईपीसी बिजनेस का तो अनडाउटेडली देखिए बहुत फोकस में रहता हुआ देखने को मिलता है और उसके अंदर भी कंपनी का पेनिट्रेशन जो है वो बढ़िया देखने को मिलता है। तो ओवर एंड ऑल कंपनी काम जो कर रही है वो बढ़िया कर रही है। अब सितंबर 30 2021 के मुताबिक हर्षा Harsha Engineers के पास अगर आप देखेंगे तो मैन्युफैक्चर कर कर चुके हैं ये ऑलमोस्ट 7205 bearing cages, 295 other products भी दोस्तों कंपनी ने यहाँ पर अपने कस्टमर्स के लिए automotive, railways, aviation and aerospace, construction, mining, इन सब के अंदर दोस्तों दे रखा है।
Over the past three years की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो जो कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट है, इनोवेशन सेंटर्स है, वो मोर देन 1200 प्रोडक्ट्स जो है वो डिफरेंट बियरिंग टाइप्स के बना चुके हैं। तो क्या कह सकते हैं कि जो कंपनी है वो डेफिनेटली बहुत अच्छे पेस से ग्रो कर रही है, नई नई चीज़ें अनाउंस कर रही है, नई नई चीज़ें ला रही है। इनके फाइव मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। अगर मैं बात करता हूँ तो दो तो देखिए यहाँ पे आपको फैसिलिटीज़ आते हुए देखने को मिलते हैं, एक तो है चंगोदर और एक है मोरैया जो नियर अहमदाबाद गुजरात है। इंडिया में इनकी एक और वन मैन्युफैक्चरिंग है, एक तो है चांगसू, एक फिर चाइना, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है चिम्बा ऑफ बर्सॉफ इन रोमेनिया। तो ये दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इनका कामकाज देखने को मिलता है। फाइव मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है, ये यहाँ पे काम काम करती है। अब अगर देखा जाए हर्षा इंजीनियर्स इंटरनेशनल लिमिटेड, दोस्तों एक तीन होली ओन सब्सिडरीज है इनकी। एक तो चाइना में आपको देखने को मिलती है जिसका नाम है Harsha precision bearing components China, एक यहाँ पे अमेरिका में H A S P L America's corporation, और एक आपको नेदरलैंड्स में देखने को मिलता है जो है हर्षा इंजीनियर्स बीवी, और एक जो सब्सिडरी है रोमेनिया के अंदर उसका नाम है Harsha engineer Europe S R L. तो ये दोस्तों कंपनी के बेसिकली आपको देखने को मिलते हैं जो भी फैसिलिटीज़ है, जो भी होली ओन सब्सिडरीज है उन सब के नाम। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी की स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के बारे में, बाद में बात करेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स के ऊपर। तो अब दोस्तों स्ट्रेंथ समझिए। सबसे पहली बात तो क्या इनका जो कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन है वो प्रोवाइड करता रहता है, offer diversified suite of precisions. अच्छी बात क्या है कि देखिए डाइवर्सिफाइड प्रिसीजन्स है इनके पास, और कह सकते हैं कि जियोग्राफिक्स और एंड यूजर इंडस्ट्री के लिए काफ़ी बढ़िया रहता है। दूसरा दोस्तों सबसे बढ़िया इनकी बात है वो है कि लॉन्ग स्टैंडिंग रिलेशनशिप है इनकी लीडिंग क्लाइंटेल के साथ, यानी अच्छी रिलेशनशिप मेंटेन करते हैं जो इनकी लीडिंग क्लाइंटेल है। तीसरी दोस्तों ये है कि स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ जो है इनके पास वेयर हाउसेज है काफ़ी सही जगह पे। चौथा है कि देखिए इनका जो एक्सपर्टाइज है वो टूलिंग, डिज़ाइन, डेवलपमेंट, ऑटोमेशन इन सब के अंदर रहता हुआ देखने को मिलता है। तो ये चार कंपनी की बढ़िया बात है। अब बात करते हैं वीकनेसेस के ऊपर। पहला रिस्क दोस्तों ये है कि कंपनी के पास क्या है, limited number of customer groups है, जो एक अपने हमेशा देखिए कंपनी के लिए मेजर दिक्कत रहेगी, because वो जो रेवेन्यू है वो मेजर उसी पोर्शन से आता है। दूसरा ये कि कंपनी का इनेबिलिटी है कि वो रिलेशनशिप्स नहीं बना पाते हैं, नेटवर्क जो एजेंट है इनके, जो फुलफिलमेंट होती है उन नीड कस्टमर्स की, या फिर कह सकते हैं एक डिफिशियंसी टाइप ही है जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं ये एजेंट्स, उनके कारण दिक्कतें बन सकती है बिजनेसेस के अंदर। तीसरी बात क्या है कि कोई भी फेलियर जो बन आता हुआ देखने को मिलता है, या फिर जो रीन्यू या फिर कॉम्प्लाई आप नेसेसरी रेगुलेटरी अप्रूवल्स चाहिए, लाइसेंसेस चाहिए, वो हमेशा एक दिक्कत रहती है because वो इतनी आसानी से मिलते नहीं हैं। चौथी दोस्तों कंपनी के लिए दिक्कत यही है कि जो कंपनी है वो सर्टेन है कि इनकी कुछ सब्सिडरीज जो है उनके ऊपर एक अनसिक्योर्ड लोन्स है, जो कभी भी दोस्तों अगर लेंडर्स ने बुला लिए तो वो एक बड़ी प्रॉब्लम बन जाएगी। पांचवी दिक्कत कंपनी के लिए ये है कि जो इनके सर्टेन कॉन्टिजेंट लाइबिलिटीज़ है वो हमेशा दोस्तों मटेरियलाइज है, यानी फाइनेंशियल कंडीशंस के ऊपर वो बेसिकली अफेक्ट डाल सकती है आने वाले समय के अंदर। तो ये एक मेजर जो है प्रॉब्लम है कंपनी के लिए। बट होल एंड सॉल कह सकता हूँ कि देखिए बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं है, ये कह सकते हैं कि कंपनी अगर इफेक्टिवली मैनेज करेगी तो बढ़िया रहेगा। अब फंडामेंटल समझिए इस कंपनी के।
आप कंपनी के फाइनेंशियल्स देखेंगे तो 2019 में कंपनी लॉस रिपोर्ट किया था 27 करोड़ का, 27 करोड़ रुपए का कंपनी ने लॉस रिपोर्ट किया था। फिर 31 मार्च 2020 में 21 करोड़ के मुनाफे पे आई, 31 मार्च 2021 में 45 करोड़ के मुनाफे पे आई और अभी आपको देखने को मिलेगा 91 करोड़, यानी कंपनी जो अपना प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट डबल करती हुई देखने को मिली है हर फाइनेंशियल ईयर के अंदर। ये अपने आप में एक मेजर इनकी खासियत है। रेवेन्यू लगातार आपको देखने को मिलेगा कंपनी का बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। जो रेवेन्यू 2019 में 117 करोड़ का था वो अगले साल 899 करोड़ का हो गया। उसके अगले साल थोड़ी बहुत दिक्कत आई 876 करोड़ का, लेकिन अभी आपको देखने को मिलेगा 1339 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू है। यानी कंपनी के फंडामेंटल्स तो बेसिकली यही कह सकता हूँ कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको नजर आते हुए देखने को मिलते हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाली कंपनी है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे आ, कि अब आगे कंपनी जो आईपीओ लाई है वो बेसिकली लाई क्यों है। तो देखिए सबसे पहली बात तो क्या है, कंपनी को प्री पेमेंट या फिर कह सकते हैं जो शेड्यूल पेमेंट है, जो बोरोइंग कर रखा है वो चुकाना है। कुछ पैसा चाहिए कंपनी को अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर की रिपेयर और रिनोवेशन के लिए कंपनी पैसा मांग रही है और कुछ जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेज है जो यहाँ पे कंपनी को चाहिए उसके लिए पैसा। अब टेंटेटिव प्रोग्राम की बात करते हैं तो 14 से 16 सितंबर के बीच में खुलेगा, 10 शेयर मिलेंगे, 314 से 330 रुपए का प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट में टोटल 45 शेयर्स आपको मिलते हुए देखने को मिलेंगे। पूरा दोस्तों 755 करोड़ का इशू है, जिसमें से 455 करोड़ आपको देखने को मिलेगा फ्रेश इशू और 300 करोड़ का ओएफएस है। इशू टाइप दोस्तों बुक बिल टाइप का है, बीएसई एनएसई दोनों पे लिस्ट होगा। क्यूआईबीज को 50% से ज़्यादा शेयर्स ऑफर नहीं होंगे, एनआईएस को 15% और रिटेलर्स को 35%। कंपनी के प्रमोटर्स की बात करें दोस्तों, जो कंपनी के प्रमोटर्स है वो है राजेंद्र शाह, हरीश रंगवाल, विशाल रंगवाल एंड पिलक शाह। ये है दोस्तों कंपनी के प्रमोटर्स। अब बात करें दोस्तों आपको कितना यहाँ पे लगाना है, तो अगर आप रिटेलर है तो आपको एक लॉट के लिए टोटल 45 शेयर्स मिलेंगे। आप चाहे तो टोटल 13 लॉट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं विद 585 शेयर्स, जिसमें आपको one lakh ninety three thousand fifty और अगर एक लॉट लगाते हैं तो 14,850। अगर आप एच एन आई हैं तो मिनिमम आपको कम से कम 14 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा विद 630 शेयर्स, इसमें दो लाख सात हज़ार नौ सौ रुपये लगेंगे। बिग एच एन आई है तो 67 के लिए आप मैक्सिमम अप्लाई कर सकते हैं nine lakh ninety four thousand nine hundred fifty. अगर आप यहाँ पे आ, कह सकते हैं एच एन आई है तो आपको मिनिमम अगर उससे बड़ा एच एन आई है तो 68 के लिए थ्री थाउजेंड सिक्सटी शेयर्स के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, जो करीबन 10 लाख रुपए के आसपास पड़ेगा। तो इस प्रकार से कुछ एप्लीकेशन है। अब अगर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं तो 14 16 सितंबर के बीच में खुलेगा। 21 तारीख को दोस्तों अलॉटमेंट आएगा, 22 को इसका इनिशियल रिफंड और 26 तारीख को लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। तो लिस्टिंग में तो काफ़ी दिन है, बट 14 तारीख से यानी ये आपको आईपीओ जो है वो ओपन होता हुआ देखने को बहुत जल्द मिलने वाला है। वेडनेसडे से फ्राइडे के बीच में ही ओपन रहता हुआ देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं क्या अप्लाई करना है, तो 110% अप्लाई करना है। देखिए ग्रे मार्केट भी बढ़िया है, प्लस कंपनी आपको जो शेयर्स लाई है तीन सौ तीस रुपये के भाव पे, तीन सौ तीस रुपये के भाव पे मानिएगा तो ये सही है, कोई ज़्यादा महंगा नहीं है। अगर आप इसमें देखेंगे एक आईपीओ आया था हाल ही में रोलेक्स रिंग्स, काफ़ी बढ़िया किया था उसने भी।
और ऐसी जो कंपनीज है उनके पीई मल्टीपल ऑलमोस्ट दोस्तों पचास टाइम्स पे ट्रेड करते हैं। और मुझे लगता है कि कंपनी सही वैल्यूएशन पर लाती हुई देखने को मिली है अपना आईपीओ, तो डेफिनेटली इस आईपीओ में अच्छा रिस्पांस भी आता हुआ देखने को मिलेगा, पैसा बड़ा बनता हुआ देखने को मिलेगा एंड मोस्ट चांसेस यही कि पैसा जो है आपका वो डबल होता हुआ देखने को मिलेगा। तो लिस्टिंग गेन के लिए डेफिनेटली इसमें अप्लाई आप करके चल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नहीं जुड़ा सब्सक्राइब कर देना, जरूर कमेंट करके बताइए आप लगा रहे हैं नहीं लगा रहे हैं। Thank you friends watching this video.